उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और प्रॉफिट भी गेन किया होगा सेलिंग बाइंग दोनों से, क्योंकि दोनों हिट हुई थी, दोनों साइडों पे टीपी ही हिट हुए थे। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट सिचुएशन पे। अब थोड़ी सी सिचुएशन डिफ़िकल्ट है क्योंकि मार्केट बेतरतीब गिर रही है और ये डेंजरस है, ठीक है, क्योंकि इस तरह इसका गिरना सेलर्स के लिए तो चलो अभी तक फ़ायदे में है, मगर अनकरीब उनके लिए नुकसान का बायस ही बन सकती है, ठीक है। क्योंकि मार्केट अगर बेतरतीब गिरना शुरू हो जाए तो दो ही वजूहात होती हैं, या तो मार्केट रिट्रेसमेंट लेती है और इतनी बड़ी लेती है कि जितना कमाया होता है वो एक ही साथ जाता है, ठीक है, तो या फिर और ज़्यादा क्रैश डाउन हो जाता है। दो ही सिचुएशन है। मगर यहाँ पे ज़्यादा क्रैश डाउन से ज़्यादा मुझे किसी ऐसी सपोर्ट की नज़र आ रही है कि किसी एक सपोर्ट से ये उठ सकती है और बेतरतीब उठेगी, ठीक है। तो फंडामेंटल तो आपको पता है मैं देखता नहीं हूँ और ना ही मुझे पता है कि कोई फंडामेंटल ऐसी आए और वो इसको उठाए, ठीक है, क्योंकि फंडामेंटल 90% तो technical analysis ही होते हैं, उन्हीं को फंडामेंटल किया होता है, ठीक है। क्योंकि अगर कोई फंडामेंटल आ रही है ना, फॉर एग्जांपल वो कहते हैं कि हम ये आ, कुछ भी इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहा है, को जो भी वो ऐसी बातें कर रहे होते हैं, ठीक है, तो आप ज़रा जाके चार्ट को वॉच कीजिएगा, चार्ट पे आपको मार्केट की सपोर्ट या रेजिस्टेंस नज़र आ जाएगी कि मार्केट सपोर्ट पे खड़ी है तो फंडामेंटल इसका मतलब है कि मार्केट को उठा सकती है। अगर मार्केट रेजिस्टेंस पे खड़ी है तो सिंपल जाके फंडामेंटल देखें तो आपको फ़ौरन अंदाज़ा हो जाएगा कि हाँ फंडामेंटल किस साइड पे अफेक्ट कर सकती हैं, सेल की तरफ या बाय की तरफ, क्योंकि 90% ऐसा ही होते देखा गया है कि फंडामेंटल उल्टा और आ, जो होते हैं बनाए जाते हैं वो अगर ना भी देखो ना तो आप टेक्निकली देख रहे हो तो आपको फिर भी ज़्यादा इशू नहीं होते, ठीक है, आप फिर भी अपनी ट्रेडिंग की तरफ ध्यान दे के आप प्रॉफिट गेन कर लेते हो। तो आपने देख रहे हो मेरे चार्ट पे एम थर्टी के चार्ट पे मैंने कुछ एनालाइज करके रखा हुआ है, सही है। तो यहाँ पे आ, मार्केट सपोर्ट पे खड़ी है 1825 वाली, 1825 24 ये सपोर्ट एरिया नहीं सॉरी 1825 से 22 ये सपोर्ट एरिया, ठीक है। तो अगर बाइंग की जाए विदाउट किसी कंफर्मेशन तो 1820 के असर के साथ बेशक की जा सकती है, मगर मैं यहाँ पे बाइंग का नहीं इशारा दे रहा, ठीक है, और ना ही मैं कहूँगा बाइंग का, बिल्कुल मैं बाइंग का नहीं कह रहा, मगर आपको ये ज़रूर कहूँगा कि अगर आपको अठारह सौ अट्ठतीस उनतालीस चालीस का एरिया मिले तो बेशक पैंतालीस के एसएल के साथ सेलिंग कर सकते हो। पैंतालीस के एसएल के साथ, सॉरी इधर टाइप करके आपको बताऊं, टाइप अठारह सौ अठतीस से चालीस का एरिया, ठीक है। तो एसएल जो होगा वो अठारह सौ पैंतालीस होगा, क्योंकि अठारह सौ चवालीस क्रॉस नहीं कर पा रही, ठीक है। कल ही मैंने एक बाइंग शॉर्ट की तो अठारह सौ तरतालीस पे कटवा दी, क्योंकि वो चवालीस करीब से जाके रिजेक्ट हो रही थी, ठीक है। तो ये हो गया एसएल। अब बात करते हैं टीपी की तरफ। देखिए टीपी आपका दोबारा अठारह सौ तीस होगा, सही है। सेकंड टीपी आपका अठारह सौ यही चौबीस पच्चीस होगा, सही है। समझ आ गई यकीनन आपको बात कि पहला टीपी तकरीबन एटी पिप्स का होगा और सेकंड टीपी आपका तकरीबन बनता है वन थर्टी पिप्स का, ठीक है। एसएल आपका मेरे अंदाज़ से छः सात डॉलर का बनता है। अच्छा, अगर आपने बाइंग की तरफ सोचा भी तो आप अठारह सौ चौदह पंद्रह ये बाइंग एरिया है, ठीक है। और इसका एसएल मैं ज़रा देख लूँ कितना बनता है। अच्छा, एसएल आप इसका लगा लीजिएगा अठारह सौ ग्यारह, ये आपका एसएल हो गया, ठीक है। अब टीपी की बात करें तो मेरे अंदाज से देखें चार एक डॉलर का रिस्क है, तो आप अठारह सौ अठारह सौ सॉरी ये अठारह सौ बीस रख लें टीपी और अठारह सौ पच्चीस रख लें, सही है। One ratio one one ratio two मेरे अंदाज से काफ़ी है आपके लिए आज के एनालिसिस। इंशाल्लाह न्यू एनालिसिस से मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़, हम बहुत सारा ख्याल रखिएगा।